morphology of cockroach, अर्थात आज के video में cockroach अथवा तिलचट्टे की शारीरिक संरचना को समझाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा video लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो cockroach का सबसे पहले वर्गीकरण समझ लेते हैं। संघ आर्थ्रोपोडा, उपसंघ मैंडिबुलेटा, वर्ग इंसेक्टा, उपवर्ग टेरिगोटा, गण आर्थोपेटेरा, वंश पेरिप्लेनेटा और जाति होगी अमेरिकाना। तो देखिए संघ जो आर्थ्रोपोडा है, क्यों आर्थ्रोपोडा है? क्योंकि इसमें खंड युक्त उपांग पाए जाते हैं, इसलिए इसका संघ आर्थ्रोपोडा है। जो उपसंघ मैंडिबुलेटा है, इसका मतलब यह हुआ कि एंटनी है, मैंडिबल्स है और जबड़े उपस्थित होते हैं। एंटनी, मैंडिबल्स और जबड़े पाए जाते हैं। और जो वर्ग इंसेक्टा है तो शरीर जो होता है सिर, वक्ष और उदर में बटा हुआ होता है और इनके जो चलन पाद होते हैं वो तीन जोड़ी, दो जोड़ी पंख होते हैं, इसलिए इंसेक्टा हो गया। और जो टेरिगोटा है, टेरिगोटा का मतलब है कि जीवन चक्र में कायांतरण पाया जाता है। और फिर आर्थ्रोपेटेरा जो है यानी गण जो है, दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं और मुख उपांग जो होता है वो चबाने व पीसने के लिए बना होता है। जो वंश है पेरीप्लेनेटा, इसलिए वंश है इसका पेरीप्लेनेटा क्योंकि शरीर लंबा चपटा, एंटनी लंबे, स्पर्श संवेदी, नर व मादा cockroach को बाहर से पहचान सकते हैं आप देख करके। तो इस तरह से इसको वर्गीकृत किया गया है। इस प्रकार से cockroach का जंतु वैज्ञानिक नाम होगा पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना। नाम क्या होगा जंतु वैज्ञानिक? पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना। चलिए अब स्वभाव और आवास को समझ लेते हैं। तो cockroach को तिलचट्टा भी कहा जाता है और तिलचट्टा या cockroach प्रायः संसार के सभी भागों में पाए जाते हैं। ये ऐसे नम, गर्म व अंधेरे स्थानों में रहते हैं जहां कार्बनिक पदार्थ होते हैं। इसीलिए ये रसोई घरों, गोदाम, होटल, हलवाई की दुकान, गुसलखानों व शौचालय तथा भूमिगत सीवर व नालियों में सामान्य रूप से पाए जाते हैं। और ये रात्रिचर होते हैं। रात्रिचर तथा सर्वाहारी प्राणी होते हैं, ओमनीवोरस होते हैं। सर्वाहारी यानी ओमनीवोरस होते हैं। तो रात्रिचर है, सर्वाहारी भी होते हैं। और दिन में ये अंधेरे स्थानों में छिपे रहते हैं, क्योंकि रात्रिचर हैं, रात्रि में ही निकलते हैं, इसलिए जब दिन होता है तो अंधेरे स्थानों में छिपे रहते हैं। रात में भोजन की खोज में निकल पड़ते हैं। रोटी, सब्जी, फल, तरकारी, मांस के टुकड़े व अन्य खाद्य पदार्थ इनके भोजन होते हैं। और इनके ना मिलने पर, यदि इनको ये भोजन नहीं मिलता है तो ये कागज है, कपड़ा है, चमड़े का सामान है, यहाँ तक कि अपने मरे हुए साथियों को भी चट कर जाते हैं। यानी अगर कोई cockroach मर गया है तो उसको भी खा जाते हैं। इस प्रकार से ये हमारे घरेलू साज सामान को भी नुकसान पहुंचाते हैं। हमारे देश में cockroach की चार प्रमुख जातियां पाई जाती हैं। पहली जाति है पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, ये अमेरिकन cockroach होता है। दूसरी है पेरीप्लेनेटा ऑस्ट्रेलेशियाई, ये ऑस्ट्रेलियन cockroach होता है। तीसरी जाति है ब्लैटा ओरिएंटेलिस, ये ओरिएंटल cockroach होता है। और चौथी जाति है ब्लैटेला जर्मनिका, तो जर्मन cockroach होता है। तो अमेरिकन, ऑस्ट्रेलियन, ओरिएंटल और जर्मन चार प्रमुख जातियां पाई जाती हैं। और आपको बता दें, cockroach का शरीर लंबा, अंडाकार, चपटा और खंड युक्त होता है। यानी अगर इसके शेप, साइज और कलर की बात की जाए तो इसका शरीर लंबा, अंडाकार, चपटा और खंड युक्त होता है, सेगमेंटेड होता है। विश्रामा अवस्था में पृष्ठतल पंखों से ढका रहता है। जब ये बैठा रहता है तो इसका जो पृष्ठतल होता है, जो उसकी पीठ होती है, वो पंखों से ढकी होती है। और वयस्क जो cockroach होता है, जो मेच्योर cockroach होता है, वो तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर से पाँच सेंटीमीटर तक लंबा होता है, तीन दशमलव पाँच से पाँच सेंटीमीटर तक। और अगर चौड़ाई की बात की जाए तो एक दशमलव दो सेंटीमीटर चौड़ा होता है। cockroach का अगर रंग देखा जाए तो इसका रंग चमकीला व लाल भूरा होता है, चमकीला लाल भूरा। वक्ष के पहले खंड को कैरापेस या प्रोनोटम कहा जाता है। जो इसका वक्ष का पहला खंड होता है, उस पहले खंड का नाम क्या है? प्रोनोटम है या कैरापेस कहा जाता है। इस पर दो काले धब्बे दिखाई दे रहे हैं, दो काले धब्बे आप देख रहे हैं प्रोनोटम पर। ये जो काले धब्बे दिखाई दे रहे हैं, इनके चारों ओर का जो रंग है वो हल्का भूरा होता है और पंख हटाने के बाद उदर भाग दिखाई देता है। अगर इसके पंख हटा दिए जाएंगे तो इसका उदर दिखाई देगा और इसका रंग हल्का भूरा पीला होता है, जो उदर का रंग होता है। और cockroach जो होता है, ये इसका जो शरीर होता है सिर, वक्ष और उदर में बटा होता है, यानी हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में इसका तीन भाग, इसका पूरा शरीर तीन भागों में बटा हुआ होता है। सिर और वक्ष के बीच में एक छोटी और लचीली ग्रीवा या सर्विक्स पाई जाती है। जो इसका सिर है ये वाला, और जो इसका वक्ष है इसके बीच में एक छोटी सी ग्रीवा होती है, सर्विक्स होती है। और यह जो सर्विक्स होती है यह सिर को वक्ष से जोड़ने का कार्य करती है। cockroach का सिर छोटा होता है, त्रिभुजाकार होता है या कह लीजिए कि नाशपाती के आकार का होता है और कुछ चपटा भी होता है। और सिर के दोनों तरफ या दोनों ओर एक एक बड़ा काला संयुक्त नेत्र पाया जाता है। यानी cockroach में कैसे नेत्र पाए जाते हैं, कैसे आई होती हैं, कंपाउंड आई पाई जाती हैं। और cockroach का शरीर 20 भ्रूणीय खंडों का बना होता है, यानी इसमें 20 भ्रूणीय खंड होते हैं। 6 सिर में और 3 वक्ष में तथा 11 उदर में पाए जाते हैं। सिर के जो सभी खंड होते हैं ये खंड आपस में जुड़ जाते हैं, समेकित होते हैं। तो आपस में जुड़े होने के कारण ये विखंडन यानी इनके खंड दिखाई नहीं देते हैं दूर से। वयस्क के उदर में केवल 10 खंड होते हैं। इनमें से भी मादा में पहले 7, नर में पहले 9 खंड ही स्पष्ट होते हैं। शेष छोटे होकर के यानी बाकी जो खंड है वो छोटे हो जाते हैं और अंतिम खंड में घुसे रहते हैं और जननी रचनाओं में बदल जाते हैं। जो जनन की रचनाएं होते हैं उनमें बदल जाते हैं। और 10वें खंड के जो पश्च छोर है उसमें गुदा द्वार पाया जाता है। अगर cockroach के बाह्य कंकाल की बात की जाए तो cockroach का बाह्य कंकाल शरीर पर मोटी एवं दृढ़ क्यूटिकल का आवरण बनाता है, मोटी और दृढ़ क्यूटिकल का आवरण। और अगर इसके कार्यों की बात की जाए तो ये शरीर को दृढ़ता प्रदान करता है, सुरक्षा देता है, जल क्षति को रोकता है, जल हानि को रोकता है और पेशियों को जुड़ने के लिए स्थान भी प्रदान करता है। और आपको बता दें कि अगर इसके उपांगों की बात की जाए, सिफेलिक अपेंडेज की बात की जाए, तो सिर पर एक जोड़ी बड़े व काले संयुक्त नेत्र होते हैं और इसके अतिरिक्त भी इनके और उपांग होते हैं, जैसे एक जोड़ी एंटेनी होती हैं जिनको श्रृंगिकाएं भी कहा जाता है। ए पेयर ऑफ एंटेनी पाई जाती हैं, यानी एक जोड़ी एंटेनी होती हैं। एंटेनी पतले होते हैं, बिल्कुल धागे जैसे होते हैं और ये गतिशील उपांग होते हैं जो स्पर्श, गंध एवं ताप उद्दीपनों को ग्रहण करते हैं। स्पर्श को, गंध को, ताप को ये बताते हैं कह लीजिए। और प्रत्येक एंटनी अपनी ओर के या अपनी तरफ के संयुक्त नेत्र के निकट स्थित एंटीनल सॉकेट से निकलता है। जो एंटनी है कहां से निकलता है? नेत्र या आंख के पास में एंटीनल सॉकेट से निकलता है। और यह कई छोटे छोटे पोडोमेयर्स का बना होता है, कई छोटे छोटे पोडोमेयर्स का। अगर इसके मुखांग की बात की जाए तो मुखांग में सिर के शेष उपांग मुख के चारों ओर स्थित होते हैं। जितने भी मुखांग होते हैं तो मुख के चारों तरफ स्थित होते हैं, उन्हें ही मुखांग कहा जाता है। और इनका कार्य भोजन को खोजकर उसे ग्रहण करना होता है या भोजन को कुतर कुतर कर खाना होता है। इसके अंतर्गत लेब्रम है, मैंडिबल है, प्रथम मैक्सिली है, द्वितीय मैक्सिली है, लेबियम है, हाइपोफेरिंग्स है, तो इन पर वीडियो यानी मुख उपांग पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, चित्र सहित मैंने समझाया हुआ है, वो वाला वीडियो आप जाकर के देख सकते हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर वक्ष उपांग की बात की जाए, थोरेसिक अपेंडेज की बात की जाए, तो इसमें चलन टांगे होती हैं और cockroach में वक्ष उपांग तीन जोड़ी टांगों के रूप में पाए जाते हैं और दो जोड़ी पंख होते हैं। प्रत्येक वक्ष खंड में टांगों का एक एक जोड़ा होता है। हर एक खंड में वक्ष खंड जो होता है उसमें टांगों का एक एक जोड़ा पाया जाता है और इस प्रकार cockroach या अन्य कीटों में छह टांगे होती हैं, छह। इसी कारण कीट को हेक्सापोडा भी कहा जाता है, यानी जो कीट वर्ग है इसको हेक्सापोडा भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इनमें छह टांगे पाई जाती हैं और टांगों की सहायता से cockroach तेजी से दौड़ सकता है। प्रत्येक टांग पांच पोडोमेर्स की बनी होती है। हर एक टांग जो है वो पांच पोडोमेर्स की बनी होती है। और पोडोमेर्स के अगर नाम पूछे जाएं क्रमशः कौन कौन से होंगे? Coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus. तो ये क्या है? पांचों पोडोमेर्स होते हैं। फिर आते हैं नेक्स्ट पर, पंख की अगर बात करें तो जो पंख होते हैं, विंग्स होते हैं, cockroach के वक्ष भाग में दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं। इनका पहला जोड़ी मीसोथोरेक्स तथा दूसरा जोड़ी मेटाथोरेक्स के टर्गाइट्स के अग्रपार्श्व या एट्रोलेटरल तल से जुड़ा रहता है। अब यदि cockroach के उदर उपांग की बात की जाए, एब्डोमिनल अपेंडेज की बात की जाए, तो उदर के खंडों पर पार्श्व उपांग नहीं पाए जाते हैं, पार्श्व में उपांग नहीं होते हैं, लेकिन नर व मादा दोनों में अंतिम खंड पर यानी दसवीं टर्काइट के पिछले छोर पर एक जोड़ी बहुखंडीय गुदलूम होते हैं, एक जोड़ी बहुखंडीय गुदलूम पाए जाते हैं या एनल सेरकाई पाए जाते हैं और इन पर संवेदी रूम होते हैं, महीन संवेदी रोम पाए जाते हैं जो ध्वनि उद्दीपनों को ग्रहण करते हैं, ध्वनि उद्दीपनों को। अगर श्वास रंध्र की बात करें तो cockroach के शरीर पर दस जोड़ी दरार सदृश छोटे छोटे से छिद्र होते हैं जिन्हें श्वास रंध्र कहा जाता है या स्पाइरकल्स कहा जाता है या स्टिग्मेटा कहा जाता है। स्पाइरकल्स या श्वास रंध्र आप बोल सकते हैं। और इनमें से आठ जोड़ी उदर के प्रथम आठ खंडों में होते हैं, दो जोड़ी वक्ष में स्थित होते हैं। यदि cockroach के परिसंचरण तंत्र की बात की जाए तो cockroach का परिसंचरण तंत्र खुले प्रकार का होता है या लेक्यूनर प्रकार का पाया जाता है, ओपन प्रकार का पाया जाता है। और इसमें बहने वाला पदार्थ रुधिर लसीका कहलाता है अथवा हीमोलिम्फ कहलाता है। जो इनमें रुधिर बहता है उसे हीमोलिम्फ कहा जाता है या रुधिर लसीका कहा जाता है। cockroach के रुधिर में हीमोसाइट कोशिकाएं पाई जाती है, जिसके रुधिर होता है उसमें हीमोसाइट कोशिकाएं होती हैं। और cockroach का हृदय सकरा नलिकाकार होता है और तेरह कोष्ठों वाला होता है, तेरह कोष्ठों वाला तथा माला के दानों के समान होता है, कह कि मोतियों के समान होता है। cockroach के मुखांग कर्तन या चवर्णक प्रकार के होते हैं। cockroach यूरिक अम्ल उत्सर्जी पदार्थ निकालता है, इसीलिए cockroach जो होता है यूरिकोटिलिक होता है। ऐसे जंतु जो यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं यूरिकोटिलिक कहलाते हैं। यूरिक अम्ल तथा सोडियम व पोटेशियम के यूरेट cockroach के उत्सर्जी पदार्थ हैं। यूरिक अम्ल है और सोडियम व पोटेशियम के यूरेट हैं, ये cockroach के उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे एक एक पॉइंट को। और cockroach में कई संरचनाएं उत्सर्जन में सहायक होती हैं, जैसे मैलपीघियन नलिकाएं जो होती हैं या मैलपीघियन ट्यूब्यूल्स जो होती हैं, ये रुधिर लसिका से नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ यूरिक अम्ल के रूप में अलग कर देती हैं। नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ जो यूरिक अम्ल होता है इसको रुधिर लसिका से अलग कर देती हैं। कौन? तो मैलपीघियन नलिकाएं। फिर दूसरा है वसाकाय या फैट बॉडीज, तो इनमें माइसीटोसाइट्स, यूरेट्स कोशिकाएं, ओइनोसाइट्स और ट्रोफोसाइट्स पाई जाती हैं। जो नेफ्रोसाइट्स हैं इनमें उत्सर्जी पदार्थों से यूरिक अम्ल का संश्लेषण करती हैं, ये उत्सर्जी पदार्थों से। और जो क्यूटिकल है इस पर नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ जमा हो जाता है। और जो यूरिकोज ग्रंथियां हैं ये ग्रंथियां हीमोलिम्फ से नाइट्रोजनी पदार्थ ग्रहण कर यूरिक अम्ल का संश्लेषण करती हैं। और आपको भी मैंने पहले बताया ही है कि cockroach में संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं या कंपाउंड आई पाई जाती हैं। और नेत्र की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई नेत्रांशक होती है। अगर पूछा जाए कि नेत्र की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्या है cockroach की, तो नेत्रांशक होती है या इसे ही ओमेटीडियम कहा जाता है, ओमेटीडियम। cockroach में श्वसन श्वास नाल या कहें कि ट्रैकिया द्वारा होता है। इनमें श्वसन कैसे होता है? तो ट्रैकिया के द्वारा होता है या श्वास नाल के द्वारा होता है। फैलिक या कॉन्ग्लोबेट ग्रंथि नर cockroach में पाई जाती है। एलरी पेशियां जो होती हैं cockroach के हृदय से संबंधित होती हैं। एलरी पेशियां पूछा जाए एलरी पेशियां किससे संबंधित हैं, तो cockroach के हृदय से संबंधित होती हैं। मादा cockroach में अंड प्रवार का निर्माण होता है, यानी फॉर्मेशन ऑफ ओथिका होता है। और कीलोटीरियल ग्रंथियां द्वारा होता है। किसके द्वारा? तो कीलोटीरियल ग्रंथियों के द्वारा। cockroach में जुवेनाइल हार्मोन का स्रावण कार्पोरा एलेटा के द्वारा होता है। अगर पूछा जाए cockroach में जुवेनाइल हार्मोन का स्रावण किसके द्वारा होता है, तो कार्पोरा एलेटा के द्वारा होता है। अगर ये पूछा जाए कि कार्पोरा एलेटा के द्वारा किस हार्मोन का स्रावण होता है, तो बताएंगे जुवेनाइल हार्मोन का होता है। और ये हार्मोन वृद्धि एवं कायांतरण में सहायता करता है या सहायक होता है। cockroach में अग्रवक्षीय ग्रंथियां या प्रोथोरेसिक ग्लैंड्स पाई जाती हैं, निर्मोचन हार्मोन स्रावित करते हैं। ये कौन सा हार्मोन स्रावित करते हैं? जो अग्रवक्षीय ग्रंथियां होती हैं प्रोथोरेसिक जो ग्लैंड्स होती हैं ये निर्मोचन हार्मोन स्रावित करते हैं, मॉल्टिंग हार्मोन का स्रावण करते हैं। और cockroach की लार में डायस्टेस एंजाइम पाया जाता है, डायस्टेट्स एंजाइम पाया जाता है। cockroach में स्टोमेडियल वॉल्व पेशड़ी व मध्यांत्र के बीच में स्थित होता है। जो cockroach में स्टोमेडियल वॉल्व है ये पेसड़ी और मध्य आंत के बीच में पाई जाती है। मादा cockroach द्वारा स्रावित एक पीले से कामोत्तेजक पदार्थ की तेज गंध से इसकी ओर नर आकर्षित होता है। यानी जो मादा cockroach होती है ये एक पीले रंग का कामोत्तेजक पदार्थ स्रावित करती है और उसी पदार्थ के कारण जो नर होता है इसकी तरफ आकर्षित होता है और उस पदार्थ को फेरोमोन कहा जाता है। फेरोमोन क्या है? तो जो मादा cockroach होता है ये एक कामोत्तेजक पदार्थ को स्रावित करता है और उसी पदार्थ का नाम फेरोमोन होता है। cockroach में निम्फ लार्वा पाया जाता है। अगर पूछा जाए cockroach में कौन सा लार्वा पाया जाता है तो cockroach पे निम्फ लार्वा पाया जाता है। तो आशा है आप सभी लोगों को morphology of cockroach अथवा पेरिप्लेनेटा अमेरिकाना की मॉर्फोलॉजी अच्छे से समझ में आई होगी। समझ में आई हो तो video को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।